Hey guys, good morning. आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करने जा रही हूँ अपना fitness routine. वैसे साढ़े पाँच बजे मैं जिम कभी नहीं आती हूँ, पर आज मैं आ गई हूँ क्योंकि इस टाइम इतना ज़्यादा रश नहीं होता है। आप लोगों के साथ आज मेरा ब्लॉग SHARE करना था fitness, तो मैंने सोचा मैं जल्दी चली जाती हूँ ताकि मैं आराम से शूट कर पाऊँ। और अभी पाँच बजे ही जिम ओपन हुआ है तो इतना ज़्यादा लाइट ऑन नहीं था, इसलिए मैंने स्ट्रेचिंग आते ही कर लिया था। अब मैं करूँगी ट्रेडमिल। मैं जिम में आके स्ट्रेचिंग करती हूँ, उसके बाद ट्रेडमिल करती हूँ। ट्रेडमिल में पाँच से सात मिनट करती हूँ ताकि मेरा बॉडी थोड़ा वार्म अप हो जाए अच्छे से और मैं अच्छे से वर्कआउट कर पाऊँ। ट्रेडमिल करने के बाद मैं तीन से चार मिनट रेस्ट करती हूँ, उसके बाद मैं अच्छे से पानी पी लेती हूँ थोड़ा, उसके बाद मैं स्टेप वर्कआउट करती हूँ। जितना देखने में इजी लग रहा है उतना बिल्कुल भी नहीं है। एक एक स्टेप चढ़ना बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, इसको ना पाँच मिनट भी करना बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। सो मैं हफ्ते में तीन से चार दिन में कर लेती हूँ। फुल बॉडी का वर्कआउट हो जाता है, बहुत अच्छे से वेट लॉस में हेल्प करता है, ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा हाई कर देता है और ये रूटीन में वर्कआउट में होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो मेरा ट्रेनर ने मेरा सेट किया है, मैं हफ्ते से तीन से चार दिन में कर लेती हूँ, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। आज मेरा चेस्ट एंड शोल्डर डे है। जो भी मैं वर्कआउट करती हूँ, पहले जो सेट होता है वो मैं फाइव के जी से शुरू करती हूँ। फर्स्ट सेट तीन सेट में मारती हूँ, उसके बाद मेरा सेकंड सेट सेवन के जी का होता है, वो भी मैं तीन सेट मारती हूँ। एंड जो थर्ड सेट होता है वो मेरा टेन के जी का होता है, वो भी मैं थ्री सेट ही मारती हूँ। वैसे वर्कआउट करने के बीच में जस्ट मैं एक मिनट का थोड़ा सा रेस्ट लेती हूँ। मॉर्निंग में वर्कआउट करने का मज़ा ही अलग है और जब पूरा जिम खाली हो तब तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। पर अभी मेरा शेड्यूल कभी मॉर्निंग में होता है, कभी इवनिंग में होता है, जैसा थोड़ा बिजी हो जाती हूँ तो उस हिसाब से मैं सेट कर लेती हूँ। और मैं अपने साथ ब्लैक coffee लेके आती हूँ और जब भी मुझे थोड़ा सा थकावट फील होता है तब भी मैं सिप ले लेती हूँ ताकि मुझे इंस्टेंट एनर्जी मिले और बहुत अच्छे से मैं वर्कआउट भी कर पाती हूँ।
मुझे मेरे जिम में ना बहुत कोई टोकते हैं कि तुम तो मोटी हो नहीं तो तुम क्यों जिम में आती हो, वर्कआउट करती हो। मैं लोगों को क्या समझाऊँ और कितना समझाऊँ, मैं बोलते बोलते थक गई हूँ कि वर्कआउट का मतलब पतला और मोटा होने से नहीं है, एक हेल्दी लाइफस्टाइल को मेंटेन करना होता है। वर्कआउट करने से हमें कितना ज़्यादा फ़ायदा होता है मेंटली, फिजिकली। एंड वर्कआउट करने के बाद मेरा बॉडी जितना अच्छे से टोन हुआ है, मेरा फिगर को इतना अच्छे से एक शेप मिला है ऊपर से नीचे तक, वो मुझे ही पता है। मुझे एक अट्रैक्टिव बॉडी पाने के लिए मैंने वर्कआउट में मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प किया है, क्योंकि पहले जब मैं हॉस्टल में रहती थी तब मेरा बम जो था वो पूरा ऐसा लगता था कि है ही नहीं, और जो मेरा जो ब्रेस्ट था वो भी बहुत ज़्यादा, तब मैं छोटी भी थी पर उसके हिसाब से उतना ज़्यादा ग्रो भी नहीं हुआ था। पर वर्कआउट आस्ते आस्ते करने से मेरा बॉडी में बहुत अच्छे से एक शेप आया, मेरा हर एक चीज़ जितना होना चाहिए अपने एज के और हाइट के हिसाब से इंक्रीज़ हुआ है और एक अट्रैक्टिव बॉडी पाने में बहुत ज़्यादा हेल्प भी किया है। वर्कआउट जब से मैंने करना शुरू किया है तब से मेरा लाइफ में बहुत चेंज आया है, क्योंकि जब मैं वर्कआउट करना शुरू किया है तब से मेरा स्किन का क्वालिटी, स्किन का जो क्लियरिटी वो बहुत इम्प्रूव हुआ है। मेरा मेंटल हेल्थ, मेरा फिजिकल, इनफैक्ट मैं जो पीसीओडी, मुझे इतना सीवियर पीसीओडी था, वहाँ से निकलने में मेरा वर्कआउट और मेरा डाइट ने हेल्प किया है। एक अच्छा वर्कआउट और एक अच्छा अगर डाइट हो तो हम लोग हेल्दी रह सकते हैं, ज़्यादा मेडिसिन की ज़रूरत ही नहीं होती है और हमारी स्किन, हेयर, ओवरऑल हेल्थ बहुत अच्छे से इम्प्रूव भी होता है और बहुत हेल्दी भी रहता है। साइकिलिंग करना मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मैं बचपन में साइकिल चला के ही तो स्कूल जाती थी, क्या दिन थे। और आज देखो साइकिल चलाने के लिए मुझे जिम आना पड़ता है। सो टाइम कितना जल्दी चेंज हो जाता है। साइकिल एक बहुत अच्छा वर्कआउट है। साइकिलिंग करने से आपका फुल बॉडी का वर्कआउट हो जाता है। एंड जब जब मेरा पीरियड टाइम रहता है उस टाइम मैं हेवी वर्कआउट तो कर नहीं सकती, तब मैं साइकिलिंग करती हूँ, थोड़ा सा मैं ट्रेडमिल करती हूँ और पेट में दर्द ना हो, अच्छे से फ्लोर आए, इसलिए मैं योगा मैट बिछा के जिम में ही मैं थोड़ा सा योगा कर लेती हूँ। तो जब पीरियड डे होता है तभी भी मेरा वर्कआउट तो चलता है, पर थोड़ा सा लाइट वर्कआउट मैं करती हूँ।
और अब मैं करूँगी अपना टमी वर्कआउट। और ये वर्कआउट से आपके टमी में जो फैट है उसको रिड्यूस करता है, फैट लॉस होता है एंड जो साइड में जो लव हैंडल रहता है उसको भी बहुत अच्छे से टोन करता है एंड जो भी एक्सेस जो फैट होता है उसको रिमूव करने में बहुत हेल्प करता है। सो ये भी मैं थ्री सेट करती हूँ। फर्स्ट सेट करती हूँ मैं फिफ्टी, फिर सेकंड सेट करती हूँ मैं ट्वेंटी एंड जो थर्ड सेट करती हूँ वो ट्वेंटी फाइव करती हूँ। वैसे करके मैं काउंटिंग इंक्रीज करती हूँ। ये वाला मशीन मेरा बहुत फेवरेट है क्योंकि यूज़ करना भी बहुत ज़्यादा इजी है, बट थोड़ा सा सावधानी के साथ। पहले टमी वाला वर्कआउट के लिए स्ट्रेट बैठना होता है, उसके बाद लव हैंडल का वर्कआउट के लिए लेफ्ट राइट करके इसको एडजस्ट करना पड़ता है एंड जब ये हो जाता है तब आप इसमें इंक्रीज करते हो आप अपने वेट का भी, जैसे फाइव पॉइंट लगा लिया, सेवन पॉइंट लगा लिया, ये डिपेंड करता है कि आपके अंदर कितना स्टेमिना है और आप कितना वेट ले पा रहे हो। ज़्यादा वेट ले लिया नहीं कर पाया तो इससे क्या होता है हमारे बैक में भी इंजरी हो सकता है। तो थोड़ा सा सावधानी के साथ वर्कआउट करना होता है कोई भी मशीन से। कुछ टाइम से मेरा हार्मोनल मेडिसिन चल रहा था जिसके वजह से मेरा वेट गेन हो रहा था, अपने आप ही हो रहा था। जितना भी हेल्दी खाना खा लूँ कोई भी काम नहीं हो रहा था। जब भी हम लोग हार्मोनल मेडिसिन खाता है उसका एक साइड इफ़ेक्ट होता है, वो साइड इफ़ेक्ट होता है मोटापा, ये सबके साथ ही होता है। घर जाने से पहले मैं दस मिनट ट्रेडमिल फिर करती हूँ और जब मैं आई थी मॉर्निंग में तब जिम में कोई भी नहीं था। अब देखो कितना ज़्यादा क्राउड हो चुका है क्योंकि आठ बज गया है सुबह का। सो मेरा वर्कआउट तो कंप्लीट हो चुका है एंड अभी मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मेरा मेडिसिन भी अभी ऑफ हो गया है एंड मैं बहुत ज़्यादा हेल्दी, हैप्पी और बहुत ज़्यादा लाइट भी फील कर रही हूँ। एंड वर्कआउट करने से मेरा बॉडी का जो टोन आया है ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। कोई भी ड्रेस पहनती हूँ बहुत अच्छे से फिट इन होता है। तो ये मेरा मेहनत है पाँच सालों का, क्योंकि रातों रात तो कुछ भी नहीं होता है। और कितना ज़्यादा धूप निकल गया है। जिम से आने के बाद सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपका प्रोटीन।
बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि हमारे टिश्यू जो है वो ब्रेक होता है। एंड आप अगर हार्ड वर्कआउट करते हो, जैसे आप हेवी लिफ्टिंग करते हो, सो विदाउट प्रोटीन आपका नहीं चलेगा। प्रोटीन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। बहुत लोग ऐसे ही जाने देते हैं कि प्रोटीन नहीं लेते हैं तो लॉन्ग टर्म उनका हेल्थ अच्छा नहीं रहता है एंड उतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिजल्ट भी नहीं मिलता है जितना उसको मिलना चाहिए वर्कआउट करने से। सो प्रोटीन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है आपके टिश्यू जो ब्रेक होता है उसको रिकवर करने के लिए। एंड प्रोटीन आप लोग भी अगर वर्कआउट कर रहे हो तो ज़रूर इंटेक करो। अगर प्रोटीन पाउडर नहीं ले पा रहे हो कोई बात नहीं, आप तीन से चार एग ले सकते हो। एक पूरा पूरा लेना मतलब येलो पार्ट भी लेना एंड थ्री जो एग रहेगा सिर्फ वाइट पार्ट लेना, येलो पार्ट को आप इग्नोर करना। तो ये भी ले सकते हो, इससे आपको प्रोटीन इंटेक हो जाएगा। वेजिटेरियन हो तो पनीर ले सकते हो। सो मेरा प्रोटीन पीना हो गया है, अब मैं जा रही हूँ नहाने। वर्कआउट के बाद बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हमारे first meal after workout. So यहाँ पे हाई प्रोटीन डाइट लेना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप वेजिटेरियन हो तो पनीर और सोया ऐसा कुछ ले सकते हो प्रोटीन के लिए। एंड यहाँ पे मैं चिकन ले रही हूँ ताकि मुझे अच्छे से प्रोटीन मिल सके। और चिकन को मैं एयर फ्रायर करूँगी। एयर फ्रायर जब से मेरा लाइफ में आया है, मेरा लाइफ तो झिंगालाला हो गया है। इतना ज़्यादा इजी हो गया है हर एक चीज़ एंड टेस्टी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं करना होता है, झटपट बन भी जाता है। सो, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सैलेड ले लिया है, थोड़ा सा सब्ज़ी मेरा पहले से था रात का, वो मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है एंड चिकन अच्छे से रोस्ट भी हो गया है। और जो वन टीस्पून जो भी ऑयल यूज़ किया था ना वो भी साइड में हो गया है। ये बहुत ही हेल्दी खाना बनता है एयर फ्रायर में। सो, यहाँ पे मैंने आज ब्राउन राइस ऐड किया है क्योंकि आज जो सुबह का मेरा मील है ना वो मेरा पूरा दिन कवर करेगा। आज का डे मेरा बहुत ज़्यादा हेक्टिक होने वाला है। आज मेरा बहुत इम्पॉर्टेंट एक मीटिंग है जिसकी वजह से मुझे वक्त नहीं मिलेगा खाना खाने का, इसीलिए मैं घर पे आज अच्छे से खाना खा के जा रही हूँ कि ताकि मैं बाहर में कुछ भी अनहेल्दी ना खाऊं, क्योंकि मेरा वेट लॉस जर्नी शुरू हो चुका है और बाहर में मैं ऐसा कुछ नहीं खाना चाहती। और आप लोगों के साथ भी मैं धीरे धीरे अपना डाइट SHARE करूंगी। जैसे मेरा काम का शेड्यूल रहता है उस हिसाब से मैं अपना डाइट का प्लानिंग करती हूँ और उस हिसाब से मैं अपना मील को प्रिपेयर करके अपने डे को शुरुआत करती हूँ। सो गाइज ऐसे ही मैं अपना fitness रूटीन को फॉलो करती हूँ। मैं टाइम से सोती हूँ, टाइम से उठ जाती हूँ, काम पे जाती हूँ, हेल्दी खाती हूँ और अपने गोल्स को अचीव करने के लिए बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क भी करती हूँ। एक अच्छी हैप्पी हेल्दी लाइफ के लिए वर्कआउट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, अपने रूटीन पे वर्कआउट को ज़रूर ऐड करें और मेरा fitness Vlog आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके अपना फीडबैक SHARE करना। बहुत ज़्यादा सिंपल है तो आप लोग भी इजीली फॉलो कर सकते हो। आप लोगों ने मेरे रिसेंट वीडियो में मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया, सपोर्ट किया, थैंक यू सो मच। और आज का fitness Vlog आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर मुझे फीडबैक SHARE करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को LIKE कर देना। फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye.